जैसा कि अभी जो है Redmi Note 5 Pro के लिए भी Call to OS 13.2 का Official Android 13 बिल्ड आ गया है और अभी हमें वनीला बिल्ड के साथ में देखने के मिलता है तो यहां पर मैं इंस्टोल कर लिया हूँ और इसका देखते हैं इसके अंदर में जो है सारी चीज़े टेस्ट करने के बाद अब यहां पर आ अच्छी लगे तो वीडियो को फी लाइक जरूर कर दीजेगा अब आप फोन के अंदर कुछ इस तरीके के स्पेक्स आपके मिल जाएंगे बागे इंडोइड वर्जन में जाओगे तो कोल्ट वैस का यह 13.2 का Official Android 13 बिल्ड है यह तो यहां पर जो हम बैक करते हो चलते इंटरनर अरजी साहर रहने वाले हैं और सिक्यूर्टी पैज 5 में 2023 करनल इसके अंदर पिक्सल एक्स्पीरियंस वाला मिलता है स्टॉक वाला करनल है वाकि यहां पर सलिनेक स्टेटस इनफोर्सिंग ही देखने को मिलता है और नेटवर्क इन इंटरनेट के अंदर जाओग इस तरीके से और प्राइवेट डिन इस नॉर्मल ही रहेगा बागी कनेक्टेट डिवाइस के अंदर में ब्लूटूट टाइम आउट है और कास्ट भी इसके अंदर एक सतो बार ट्राइक के अगर बात करें तो इसके अंदर जो है स्टेटस बार में आपको यहां पे क्लोक के अंदर सेटिंग्स तो काफसरी मिलते है फोन स्टाइल इस अब मिलेगा क्लोक के लिए बट यहां पर बैग्राउंड भी आपको अलगलग स्टाइल के देखने को मिलेंगे जो के भी लेटेस में वाले सिंपल हुआ करता पहले लेकिन अब धीरे-दिरे जब लेटेस वाल स्टाइल वह भी आप चेंज कर पाऊगे सिस्टम आइकन भी यहां पर मिल जाते नीचे फिर वॉल्टी आइकन के लिए हुआ है तो वॉल्टी आइकन भी मिल जाएगा और इसकी नीचे प्राइबिसी इंडिकेटर माइक का केमरे का लोकेशन का प्रोजेक्शन का इस अभी नीचे रॉमिंग इंडिकेटर रेस डाइकन है और स्टाइल मोवाईल टाइप आइकन मिलेगा एंड क्विक सेडिंग से जिसमें आपका क्विक सेडिंग का लियाऊट के लिए मिल जाएगा है यहां पर नीचे ब्राइन स्लाइडर की सेडिंग से और यहीं पर क्यूए चेंज कर पाऊगे जैसे सावेर पंक वाला मैं सेलेक किया कुछ इस तरीके के स्टाइल है अलग अलग स्टाइल इसमें आपको मिल जाते हैं और इसी के नीचे जो है हेडर में जो है 74 इमिज देखने को मिलती है जो कि बाकिम देखोगे किसी में 28 किसी में 11 जातातर में रहत Filled यहां मिलता है इसी में जो यहां पर यहां पर बांख वाला दिया गया है यह थोड़ा सा अलग अ पर स्टाइल जो ब्राइन जा गयाए सटाइआ लिए नीचे बेंड वाग्राउंंट ट्राउं सिक लिए कोई hanas कुछ भी आप इस पर लिखेंगे पर सो करने वाले कुछ भी आप वहाँ पर हैस्टेक अपना कुछ भी लिख सकतो और यहां पर बटन के अंदर अलगी बटन में आपका वॉलिम पैनल लेप्ट मुजिक कंट्रोल रियोरियंट इस सब चीजे हैं एंड सेटिंग्स के अंदर सब्सक्राइब आपका यहां पर अफ्लेंट नविगेशन से सटेंग्स पूरी मिल जाएगी जैस्चर बार का लेंद कंट्रोल कर पाओगे आई मीश्य स्पेस बीजिससे की वोड के नीचे का सब्वाइच कर पाओगे बैग्राउंड कर मिल जाता है कि आपको यह आपको मि अंदर ही मिलता है त्यां से नेवल कर लेना डिलीट को अप्शन है टोगल टोर्च है और डवल टैप स्लीप लॉक्षिन और स्टेटस बार के लिए दोनों के लिए भी मिल जाएगा और सिस्टम जेस्टर में जाओगे 100 मोड है पावर रटन एंड कोल है प्रेशन होल पावर इनफो भी है और हाइड स्टेटस बार बी है डिशेवल रिपेल इफेक्ट भी मिलता है मीडिया कबर आर्ट भी मिल जाता है और यहां पर पिल्स भी मिल जाता है यहां प्छूर के अंदर यहां पर एक तो मियूजिक टीकर है साथ-साथ एज लाइटिंग जो है वह आपको यहां पर नेक्स सुब्सक्रीन पर इसम प्रतीब देंग यहां पर अनिमेशन पर इनिमेशनल के वूर्ण हो गया को सब्सक्राम और स्पूरसिक्रीन पर निशचाइब कर नियुदेंगे यूज ब्लैक थिम को बिल जाए तक तरीके सब प्यॉर ब्लैक इससे आपका इनेबल हो जाएगा थिम आपए तरीक के लिए पर लागन वाज बसारे सीविधे सब्सक्राइब ना पर इसके इसको आपको इसको डिफोल्ट करते हैं बाकि वाइफाई आइकन देखने को मिल जाएंगे काफी सारे सिगनल आइकन इसके इंदर काफी मिल जाते हैं इसी के नीचे फिर फॉंट स्टाइल भी है और यहीं पर आइकन से भी हमें मिलता है बाकि लास्ट में वॉल्म पैनल स्टाइल दिया गया जिसमें डिफोर्ट आपको द पूटौन का यह देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके का यह थे यहां पर इसके वॉल्म स्टाइल जो कि आप यहां से यूज कर पाऊगे भी अलगी लेटेस्ट ही एड हुआ है और लास्ट में मिसलेना से जिसमें गेम स्पेस है गेम स्पेस आपका बिल्कुल काम कर रह है इसका यूज आप कर पाऊगे कोई प्रॉलम आपको नहीं होने वाली है और यहां पर जो है आपको मैं ओन करके एक बार दिखा वज देता हूं इसको तो यहां पर जैसे ओन किया बाकी सेटिंग्स तो सिमलरी रहेगे जैसे बाक्यों मिलता है गूगल सर्विसेस आप ओन लॉक इन गेम का ओप्शन यह काम नहीं करता चार्जिंग अनिमेशन है यहीं पर आपको स्क्रीन रिकोर्डिंग के लिमेट्स रिमूब कर पाऊगे यह सबीक अन्फिकेशन और स्टेटस बार पैडिंग यहीं पर हमें देखने को मिल जाता है यह सारी चीज़े है स्टाइल में भी आपको मिलता है यहां पर कोई क्रास नहीं होता है जब भी आप सेलेक्स कर पाऊगे और और इसका स्क्रीन टाइम आउट जो है बाइडफोल टू मिनट का सेट है तो आप अपनी साब सेट कर लेना बाकि लॉक्स टाइम आउट भी है नीचे फिर यहीं पर जो है बॉल टेक्स चे तो भी आप इनेवल कर पाऊगे नाइट लाइट है रोटेशन में फेस डिटेक्शन हलाकि अभी तो नहीं मिलता बाकी जो मॉड्स है वह आपको मिल जाएंगे और टैप टुवेक का बग रहने वाला इसके इंदर में बाकी बलर्क मिल जाएगा और अंबिन डिस्प्ले का यहां पर मिलता है बट टैप टुवेक वाला जल्दी अरजित सहा के बिल्ट में फिक्स हो जाए करेंगे आगे अपडेट में बाकी बॉल पेपर इस्टाइल में डिफोल जो भी सेट है यही आता है साथ में बॉल पेपर बेसिक कलर है सौट कर यहां के अंदर जाते हैं फिर यहां पर इसका जो लॉंचर ही इसके अंदर देखने को मिलता है और यहां पर भी काफी कस्टमाज सेना आइकन की पूरी सेटेंग्स मिलेगी फिर होम स्क्रीन वाला हो गया इसमें आपको बॉल पेपर स्क्रोलिंग जूमिंग और हो गया एड ग्ल इसके अंदर आपको टाक्सवर मिलेगा काफी लोग पूस्ते है कि नहीं तो यहां पर मिल जाता है इनेवल हैटिक फीडबैक ओन रिसेंट स्क्रोल मिलेगा एडियन प्रोड़क्टेड एब मिल जाएगा बैगरांड बिलर है एक्सन टोस्ट मिल जाएग और सासर रिस्टा है और यहिंगे जाएगा यहीं बैटरी सेबर भी है बैटरी मनेजर आपको मिलेगा बैटरी उप्ट मसलबग 6 quería यहां पर यहां पर seguinte अगर बैटरीओ बात करते हैं इसके अंदर मे है तो बैटरी थोड़ी ठीक है थोड़ा चार्जिंग स्लो होता है और साथ-साथ बैटरी चार्जिंग के जो लाइट है ओ नहीं जलती है यह प्रोलम भी है और यहां पे स्टोरेज कभी जो ग्राफ वाला की लेटेस्ट ही मिलता है यहां पर कुछ इस तरीक है जैसे बैटरी स्सीमा रिमनेसं भी मिल जाएगा और वॉल्म सिलाइडर पर पर सेंटेज भी मिल जाता है यह पूरा आपको यहां पर मीड्यल याउट लेटेस्ट ही है इसके अंदर में यह इस तरीकर आप आप आयो है पूरा लेटेस्ट रहेगा अब चलते हो आप इस सांड और बाइब है क्योंकि इसी के अंदर आपको इनकॉल बाइबरेशन भी मिलेगा इनेवल कर लेना रिंग टोन बाइबरेशन पैटन भी है कस्टम बाइबरेशन भी आप आप आओगे बागी के साउंड के और इसी में नीचे पर आप वॉल्म कॉंट्रोल को भी ऑप्सन मिल जाता जो कि का आपको कोई प्रॉबलम नहीं मिलती अच्छे से काम कर रहा है तो सेटिंग्स की नॉर्मल भी रहती है जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हो अब यहाँ पर नीचे चलते हैं तो इसके अंदर डिष्टएलल वेल्विंग अला कि वह देखने को मिला है वागिस्टम के अंद पर जिसमें आपका MI sound answer है काम कर रहा है अम्बेंड डिस्प्ले भी है यह भी मिल जाएगा कलर के लिए भी मिल जाता है एक पेस ओवरले भी है क्लियर स्पीकर भी ओर थर्मल प्रोफाइल भी यहां पर दिया गया जो कि अपने गेम पर बेंचमार्च करते हो थोड़ा पर फॉ बाकि यहां पे Bluetooth टाइल अपर होल्ड करोगे तब पॉप-प सेटिंग मिलता है नॉर्मल में आपका on-off हो जाएगा एडवांस रिस्टार्ट मिल जाता है और एडिट में जाते हैं तो रीसेट बटन लेटिस्ट है और टाइल्स की कमी नहीं होगी क्यों काफी टाइल्स दे यहां और बढ़ जाता ऑसो ओो जाता एक है एक तरीक है पर जो अरीक ने पर चलोने वाला ये स्क्रीन रिकयोडिंग के साथ में तो यहां पर सुमिल जाने पर यहां परजिए श्क्रों स्द्वाय तरीकंतर हो चाहिए दूसरा यहाँ पर मिल जाता है camera go बाकि थर्ड वाला gcam manually install के हो इसके अंदर में gcam और यह बिल्कुल अच्छे से काम कर इसके अंदर कोई भी freezing यूशू फिलाल मुझे देखने हो कि यहाँ पर नहीं मिला है बिल्कुल आपका safety net यहाँ पर पास रहेगा calling के अंदर यहाँ पर आपका जो है वॉल्टी काम कर है carrier video call का बग रहेगा वाइफ़ी calling का भी बग है प्रॉक्समेटी sensor काम कर रहा है call recording विल्कुल वरकिंग है और ESP डाल के साथ जैसे क्या आता है Bluetooth डिवाइस भी media और calling दोनों के अंदर काम कर उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है Antutu score 1,79,707 मिला है और CPU thriller अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर 91% मिला है और इसका जो Jeep score है Max पर 1,32,000 है एवरेज score के अंदर 1,22,000 तक देखने को मिल जा रहा है और Geekbench score single में 301 मिला है और Multiscore में 1148 जो है देखने को हमें यहाँ पर स्कोर यह मिल जाता है अब boot animation थोड़ास दिखा दू, Colt OS का जैसे कि first video में हमेशा दिखा तो आगे फिर देखाऊंगा नहीं क्योंकि अभी जब change हो का तभी दिखाऊंगा नहीं तो अभी आपको यह first में ही देखने की सारी चीज़े मिलेंगी तो कुछ इस तरीक एगा इसका boot animation रहेगा और जैसे कि बताया जो अभी अजीद सहा के SP Rooms में जाता तर में देखो के double tap 2 का बग राता इसके अंदर भी है पूरी प्रॉपर तरीके से आ नहीं जाता है यहां पर प्लेश्टोर पर सिप्सो कर रहा भी बीजिमाई इंडिया में बाकि यहां पर गेम स्पे कुछ इस तरीके का मिलता है इसके अंदर में तो हम यहां पर चलते हैं इसके ग्राफिक के तरह और ग्राफिक को यहां पर खेल रहा हूं और यहां पर गेमिंग देखो तो अगर सी योडी में खेल रहा हूं तो ठीक ठाक सा मेरे को यहां पर लग रहा है बाट अगर बीजिमाई जैसे खेलेंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहने वाला है अगर हम देखे परफॉमेंस के मामले में बितो तो करनल चेंज करो जरूर आपका इंप्रूमें अगर आप नहीं हूँ कि स्मूद पर मीडियम अनलोक रहता है पहले हाई प्रूद पर है और एसके अंदर ठीक है फिर भी पर बीजिमाई के अंदर बिल्कुल भी यह पपजी के इंदर देखो तो उतना अच्छा नहीं रहने वाला है तिया ही था आज कि वीडियो में और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजेगा अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बैल आइकन को प्रेस करके और पिकल दीजे ताकि एक लिए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए थैंक्स फो वाचिंग प्रण को प्रण कर देख लिए वीडियो कि अटार आपको मिल आपको मिल एक लेवाचिंग सेत्सेंगा थैंक्स फाल में आपको मिल एक जआ एक लाइक टाना में आपको मैं.